Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
पंजाब के सीएम के पद से कैप्टन अमरिंदर सिंह की विदाई हो चुकी है। अब नई सरकार को लेकर भी अंदरूनी खींचतान जारी है। इसी बीच बड़ा सवाल यह है कि क्या Captain Amarinder Singh Congress छोड़कर BJP या आम आदमी पार्टी में जाएंगे। दरअसल कुछ दिनों पहले कैप्टन अमरिंदर सिंह और पीएम नरेंद्र मोदी की दिल्ली में मुलाकात हुई थी। कैप्टन अमरिंदर सिंह पंजाब से जुड़े मसलों को लेकर बातचीत करने के लिए पीएम मोदी के पास पहुंचे थे। अब कैप्टन ने सीएम के पद से इस्तीफा दे दिया है। इसके बाद कयास लगाए जा रहे हैं कि वो BJP की सदस्यता ग्रहण कर सकते हैं। कैप्टन अमरिंदर सिंह के सीएम के पद से इस्तीफा और पंजाब में विधानसभा चुनाव के बीच BJP खेमे के एक्टिव होने की बात सामने आई है। अगर BJP की बात करें तो उसके पास पंजाब में बड़ा चेहरा नहीं है। बादल गुट के BJP से दूरी के बाद BJP अलग थलग पड़ गई है। ऐसे में BJP चाहे ना चाहे अमरिंदर सिंह अगर कांग्रेस से रास्ता बदलने का ऐलान करते हैं तो BJP को खुशी जरूर होगी। पंजाब में BJP की सहयोगी अकाली दल दूर हो चुकी है। किसान आंदोलन के मुद्दे पर खुद अकाली दल के नेता विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। दूसरी तरफ कैप्टन अमरिंदर सिंह के पीएम नरेंद्र मोदी से संबंध ठीक ठाक ही रहे हैं। यही कारण है कि अमरिंदर सिंह के BJP में जाने के सियासी कयास लगाए जा रहे हैं। अगर कैप्टन अमरिंदर सिंह की सियासत को देखें तो उन्होंने कई पार्टी बदली। अमरिंदर सिंह ने अकाली दल में भी काम किया। उन्नीस सौ बिरासी में उन्होंने अकाली दल को छोड़ा और अपनी अलग पार्टी बनाई। उन्नीस सौ अट्ठासी में कैप्टन अमरिंदर सिंह ने अपनी पार्टी का कांग्रेस में विलय कर दिया। बड़ी बात यह है कि कैप्टन अमरिंदर सिंह ने जिस अकाली दल में कुछ समय काम किया था उसे ही दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में हराया था। दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में जीत के बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह सीएम की कुर्सी पर काबिज हुए थे। हालांकि कैप्टन अमरिंदर सिंह ने ऐलान किया है कि वो अभी कांग्रेस में हैं, उनका किसी और दल में जाने का इरादा नहीं है। अब आने वाले वक्त में पता चलेगा कि कैप्टन अमरिंदर सिंह का फैसला होता क्या है। इस रिपोर्ट में इतना ही। दूसरी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ।
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।